दुनिया में कोरोना वाइरस की दूसरी लहर पहले से ज्यादा खदरनाक और तेजी से फैल रही है अगर देश में तीन महिनों का आंकड़ा देखा जाए तो काफी कुछ तस्वीर साफ हो जाएगी देश में 10 जनवरी 2021 को 18,000 से ज्यादा माम ले आये थे फरवरी में थोड़ी राहत महसूस हुई कोरोना का संक्रमन कुछ कम होना शुरू हुआ लेकिन मार्च में कोरोना वाइरस ने तेजी से पाउं फैलाया मार्च के महीने में आकड़ों को देखा जाए तो 10 मार्च को 17,000, 20 मार्च को 40,000 और 1 अप्रेल को ये बढ़कर 72,000 के पार हो गया किन देशों में फिर लगेगा लॉकडाउन? जीहां दोस्तों इस बार कोरोना की दूसरी लहर तेजी से फैल रही है बिटेन के कुछ शहरों में लॉकडाउन लग गया है इसके अलावा बेल्जियम में तीसरी बार लॉकडाउन की जरूरत महसूस हो रही है इटली में तीन बार लॉकडाउन लगाया जा चुका है चीली में भी लॉकडाउन है भारत में जिस गती से कोरोना का पसार हो रहा है उसे भारत के सामने भी कोई विलकल्प नहीं होगा एक अप्रेल को भारत में कोरोना वाइरस के 72,000 से ज़्यादा मामले सामने आये है 24 घंटों में 469 लोगों की मौत हो चुकी है पिछले तीन मैनों में ही भारत में कोरोना संक्रमन के प्रसार की दर में चार गुना की वृद्धी हुई है तो दोस्तों आपको ये खबर कैसी रगी कमेंट सिक्षिन में लिखके हमें जरूर बताएं वीडियो पसंद आने पे इसे अपने फ्रेंज और फामली की साथ शेयर करना ना भूले साथ ही चानल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले धन्यवाद